दुनिया के सबसे अमीर लोगों में शुमार स्पेस एक्स और टेसला के मालिक एलन मस्क कुछ न कुछ नया प्रयोग करते रहते हैं और अपने नए इनोवेशन्स की वज़ा से सुर्खियों में बने रहते हैं। इस बार उन्होंने कुछ ऐसा कारनामा किया है जो आज से पहले एक कलपना मात्र ही था। पर एलन मस्क इसे रियलिटी बनाने की कोशिश में है और इसी दिशा में यह मस्क का पहला कदम है। प्लैनेट मार्स पर इंसानी कालोनी बसाने के मकसद से एलन मस्क ने स्पेस एक्स का विस्तार किया और रियूजिबल लॉंच वहीकल बना कर सब को चौंका दिया। सैटलाइट इंटरनेट के लिए मस्क ने स्टार लिंक्स को स्टार्ट किया जिसका मकसद प्रिथवी के लोवर और्बिट में हजारों सैटलाइट को स्थापित कर फास्ट इंटरनेट प्रवाइड करना है। कैसा हो अगर इंसानी दिमाग में कंप्यूटर चिप फिट हो सके और फटा-फट डाटा ट्रांसफर, सेव या डिलीट किया जा सके। यह कलपना किसी साइंस फिक्शन फिल्म की नहीं, बलकि अमेरिकी अरबपती एलन मस्क की कंपनी नूरा लिंक की है। इस कंपनी का मकसद ही इंसानी दिमाग में एक कंप्यूटर चिप फिट करना है और जल्द ही यह कलपना सच्चाई में बदलने वाली है। नूरा लिंक ने अपने पहले प्रोडक्ट का नाम टेलीपैथी रखा है, जिसका काम इंसानी दिमाग और कंप्यूटर के बीच एक डाटा ट्रांसफर मीडियम का काम करना। नूरा लिंक की शुरुवात 2016 में एलोन मस्क ने की थी, जिसका उद्देश्य ब्रेन कंप्यूटर इंटरफेस BCI टेकनोलोजी को विकसित करना है। 2019 में नूरा लिंक ने अपना पहला प्रोटोटाइप प्रस्तुत किया, जिसमें अल्ट्रा थिन प्रोब्स थे, जो एक सर्जिकल रोबॉट द्वारा ब्रेन में डाले जाते हैं। 2020 में उन्होंने यह दिखाया कि एक बंदर केवल अपने थौट से पॉंग गेम खेल सकता है। इसका में फोकस नूरोलाजिकल डिसॉर्डर्स जैसे की पार्किंसन्स, एपिलेपसी और स्पाइनल कोर्ड इंजरीज के ट्रीट्मेंट पर है। इससे पैरलाइस्ट पेशिंस अपने लिंब्स को फिर से कंट्रोल कर सकेंगे। और ब्रेन इंजरीज वाले लोग अपने फंक्शनालिटीज रिकावर कर सकेंगे। इसके अलावा, नूरा लिंक यूमन कंप्यूटर इंटराक्शन को भी इंप्रूव करेगा। इससे लोग सिर्फ अपने फॉट्स से डिवाइस्ट को कंट्रोल कर सकेंगे। फ्यूचर में यह टेक्नॉलोजी मेमरी एंहांस्मेंट और कॉग्निटिव ऑग्मेंटेशन में भी हेल्प्फुल हो सकती है। जिससे हम अपनी मेमरीज को स्टोर और रिट्रीव कर सकेंगे। इस टेक्नॉलोजी के साथ एथिकल और सोशल चैलेंज़ भी हैं। जैसे प्राइवसी, थॉट कंट्रोल और सोशल इनिक्वालिटी के इस्यूस। इसलिए इसका रिस्पॉंसिबल और सेफ यूस एंशूर करने के लिए प्रॉपर रेगुलेशन जरूरी होगा। Technically, Neuralink को अपने brain implants की long term safety और durability सुनिश्चित करनी होगी, जो एक बड़ी challenge है। आने वाले समय में, अगर human trials successful होते हैं, तो इसके broader applications और advanced functionalities देखने को मिलेंगी। भविश्य में, Neuralink और AI का integration हमारी capabilities को बढ़ा सकता है, लेकिन इसके साथ ही संभावित खतरों को भी नजर अंदाज नहीं किया जा सकता। AI brain integration से cyber threats, mind control और data privacy जैसे मुद्दे सामने आ सकते हैं। यह सुनिश्चित करना जरूरी होगा कि इस तकनीक का उपयोग मानवता के भले के लिए हो और इसके misuse को रोका जाए। आशा है कि आपको यह जानकारी उपयोगी लगी होगी। अधिक updates के लिए हमारे चैनल को subscribe करें। इस post को like और share करना न भूले। धन्यवाद।